सर मेरा सवाल है याखू 5 का 14 यदि तुम में से कोई रोगी हो है तुम कलेशिया के प्राचीनों को बनवाए और प्रभू के नाम से उस पर पेल मल कर उसके लिए प्रातना करे और विश्वास करे कि प्रातना की द्वारा रोगी बच जाएगा और प्रभू उसके लिए उठा के खड़ा करेगा जैसे यह मेरा सवाल है कि सर आज बहुत से जो कि इस वच्छन को लेके कहते हैं कि तेल पानी जैसे आप मैं तो जानता हूं सर लेकिन मैं चाहता हूं कि आप इस चीज का कुलाश्या करें जैसे बहुत से लोग हैं वो कहते है कि अगर ऐसा नहीं है तो यह देखो याकूब के पांच के चोधा में लिखा हुआ है कि तेल का साहरा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए जी जी ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है मैं उसका जवाब देह रहा हूं आपको आपका नाम क्या है सर जी मेरा नाम है राहूल और मै बस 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 ओके बिदर राहुल जी आप दिली से हैं और आपका हम स्वागत करते हैं पूछो जो भी पूछना है फेस्बुक लाइफ प्रोग्राम है इनका प्रश्ण वह यहां है उसके पीछे वज़ा भी उनों ने बताई याकुब की गिताब उसका पांचवाद्य है वचन चौदा पंदरा सूला तक भी जाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है वहां पे जो तेल लगाना है बिमारों प कहा है कि तेल लगा कर लोगों ने प्रात्ना की येशु के जब चेले गए थे प्रात्ना के लिए या वचन सुनाने के लिए कोई दिक्कत नहीं है मैं अभी भी कहता हूँ मैं पहले भी कहता हूँ सबसे पहली चीज विश्वासी खुद प्रात्ना करे उसको दुस्रों के प्राथना की जरुवत नहीं है, प्राचीनों की प्राथना की अवश्रक्ता नहीं है, क्योंकि उसका रिष्टा प्रभु के साथ में हो गया है, और रोमियो की किताब उसका आठवा देल वचन 26 की लिखा है कि हम नहीं जानते प्राथना कैसे करना है, लेकिन पवितर आत्मा आहें भर भर कर, जो बयान से बाहर है, आपके लिए और मेरे लिए बिंती करता है, कौन पवित रात्मा मुझको और आपको सिखाता है, मती 6-6, येश्यु ने कहा, दर्वाजा बंद करो, तुम खुद प्रात्ना करो, इस ही याकुब की किताब में, पाचवे अध्याय में, जो आनदित है, वो स्तूती के गीदगा है, लेकिन जो दुखी है, वो खुद प्रात्ना करे, योहिल की किताब, दुसरा अध्याय, अगर मैं गलत नहीं हूँ, 28 वचन, कहता है कि जो प्रात्ना करे, ये अर्भया 33 का तीन, कहता है ये यदी तो मुझसे मांगोगे, उठता है कि तेल का सारा क्यों, ना मैं हमेशा कहता हूँ कि किसी एक वचन को उठा कर, आप किसी प्रकार का बहुत बड़ा सिधान्त नहीं बना सकते, और उसको लेकर, वचन को लगा कर या लेकर, आप अपनी मिनिस्टी खड़ी कर दे, दुसरे शब्दों में, मेरी बाश जो बिमार हैं, और उनके लिए प्रातना करो, लेकिन प्रातना करने से पहले मैं चाहता हूँ कि तुम उनके ओपर तेल लगा, और मैं लगाओंगा, लेकिन किस पर, जो बिमार है उस पर, और यह मैं तब करूँगा, जब अभीत्राफ्मा मुझे कहेगा, लेकिन अगर मैं एक दिन ऐसा किया कि प्रभु ने का कि डैनियल इसके ओपर प्रातना करो तेल लगा कर मैंने किया और मैंने देखा कि वो ठीक हो गया तो क्या इस आधार पर उस बेस पर मैं अपनी मिनिस्ठी खड़ी कर दूं कि अब से डैनियल राज के नाम पर मेरा फोटो के साथ तेल की ब है यह टोटल गलत है ठीक है कुछ लोग कहते कि हम तेल लगाए तो लगाओ भाई तेल लगाओ आपका नियाए प्रभु करें कर लेकिन बेचते क्यों और ऐसे लोगों से पैसे लेते क्यों जो नहीं लोग हैं और दूसरा बता दूं राहूल जी आप भी सुनेगा दूसरा लिखाया अगर उसने पाप भी किया हो तो उसकी भी शमा हो जाएगी तो मेरा कोशन है कि विश्वासी अगर पाप कर रहा है तो फिर वो विश्वासी कैसे हुआ है ना आविश्वासी अगर आता है चर्च में याकुब का किताब को अगर ठीक से पढ़ोगे तो वहां पर विश्वासी और आविश्वासी एक्जामपल उसी का किताब का दूसरा दिया है लिखाय कि तुम्हारी सभा में अगर कोई सोने के चल्ले पहन कराता है और कोई गरीब आता है तो वो चर्च की बात कर रहा है जहां लोग आते हैं और आने दो और अगर ऐसा कुछ महां का उ दर्मी तो हम सब है किसने का केवल प्राचीन दर्मी होते है तो दर्मी वो सब है जिसमें अपना जीवन प्रभू येश्यू को दिया तो इस प्रकार की जो बाते लोग कर रहे हैं एक वच्छन को उठा कर अपनी पूरी की पूरी दुगान खड़ी कर रहे हैं कि देखो यह यहां लिखा है, इसलिए हम तेल बेचेंगे, देखो, यहां लिखा है, इसलिए हम यह करेंगे, नहीं, पाउलूस के, क्या कहते हैं, कपडों से लोग ठीक हुएं, तो इसका मतलब क्या है, जो पाउलूस के साथ हुआ, उसको पाउलूस नहीं किया, उसको प्रभू ने करवा और कहूं कि देखो, Daniel Raj ने इसको online किया है, इसलिए तुम लोग सब खरीदो ये तो total मुर्खता है मुझे साथी साथ ये भी पता चला Rahul आप line पे हैं ओके Rahul ने नहीं सुना शायद मुझे यहां तक पता चला है कि कुछ लोगों ने पंजाब के अंदर कुछ लोगों ने sweets पाटे मिठाई और ये बोलकर बाटा है कि उस महान मुर्ख को, जो भी वो आदमी है मैं तो उसको सेवक में गिंती करता ही नहीं हो, कहता है कि उसको प्रभु ने कहा दर्शन दिया, जो भी कहा कहता है कि मिठाई पे प्रातना कर और जिस जिसको बच्चे नहीं होते हैं, उन सब को ये मिठाई खिलाना और वो जो है उनको बच्चे होंगे, वा भाईया येशु के नाम से प्रातना कर देते, येशु का नाम ले लेते, ये कर देते, ठीक है चलो, आपको के आपको लगा कि मुझे प्रभु ने का, कि मैं मिठाई का ये करूँ, ठीक है, मेरा concept, मेरा प्रश्चने ये है आप लोगों के concept के हिसाब से कि आपने सब को मिठाई खिलाने के लिए प्रभु ने बोला है, या किसी विशेश एक वक्ति को, क्या पूरे के पूरे चर्च को मिठाई खिलाने के लिए बोला है, common sense है तो आपकी जो चर्च में लोग आते हैं वो तो प्रभु के लोग हैं और अगर प्रभु के विश्वासी हैं परमिशों से प्रात्ना करें कि मुझे बच्चा नहीं हो रहा है तो मिठाई खाने से बच्चा हो जाएगा एक ओर महाशा है बड़ी सिवा है, बड़ी चर्च है बढ़ा नाम है, नाम तो लेता नहीं हो महा मुर्खों का सरदार बोल सकते हैं यह नहीं नाम दे रहा हूँ मैं उनको वो कहते हैं कि मैं pen पे प्रातना करूँगा pen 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 पे प्रातना करूँगा pen जो लिखते न कलम और उस पर जो उसको कोई छुएगा anointing निकलेगा abhishek बहेगा मुझे प्लीज बताइए कहां है ऐसा कुछ और anointing क्यों बाट रहे हो जबकि anointed already हम हो जाते हैं पहला यौन ना दूसरा ध्यवचन सत्ता 1st John chapter 2 verse 27 वहां लिखा है कि तुम्हारा वह abhishek in English that anointing अनोइंटिंग वह abhishek Holy Spirit को बताता है original manuscript में तो जिस दिन येशू का abhishek हुआ था लुकाचार अठारा के अनुसर उस दिन मेरा और आपका हुआ था तो हम पहले सही anointed है तो मैं pen पकड़ कर कौन सा anointing आसल कर रहा हूँ इसको कहते हैं ये दूसरा प्रकार का आत्मा है ये दूसरी प्रकार की सेविकाई है इन सभी चीजों को आपको और मुझे समझना होगा अगर इतना anointing बट रहा है लोगों में पंजाब के चर्चों में इतना anointing बन रहा है या बट रहा है तो फिर उस anointing का असर क्यों ने देख रहा है या anointing का असर क्यों ने देख रहा है आपके चर्च के लोग अभी भी बिमार है आपके चर्च में बिमार की लाइन अभी भी लगती है तो बेस्ट है ना आप खुद प्रातना करो सब को पहन दे दो या पैसे से दे दो और कहो कि तुम सब ठीक हो गए अगले संडे से तुमको कोई भी बिमारी की लाइन में खड़े नहीं होना है लेकिन क्या देखा जाता है कि आपके चर्च में तो लाइन की लाइन लगी रहती है और उपर से आप ऐसे भी लेते है तो ऐसा किसी प्रकार का एक वचन उठा कर राहूल आप सुन रहें तो ऐसा किसी प्रकार का कोई भी कॉंसेप्ट बाइबल के अंदर नहीं है और नहीं उसको एक वचन के अधार पर कोई सिधांद बनाना है जी जी बिल्कुल बिल्कुल या या थैंक यू रहूल जी जी अगर यही चीज आपको थोड़ा सा कहना चाहरा था जी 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 आप बोलिए मैं सुन रहा हूँ यह कहना चाहरा था जैसे आपने सब बच्चे वगी बात करी जी तो एक मेरा फ्रेंड है जी विश्वासी है ठीक है तो बन्दब कहीं और जाता है वट आपकी मसी मंतन बैटक से नहीं जोड़ा हूआ है तो वो कह रहा था बन्दब मेरे को जी है कि मैं मेरा एक भाई है ताओ का लड़का वो कह रहा था कि मेरे 16-17 साल से बच्चे नहीं हुए है 10-12 साल से 16-17 साल से जोगी है तो कह रहा था कि मैंने उसको बताया कि एक ऐसे पास्टर जी है वो पास्टर जी गारंटी से कहते हैं कि मेरे यहां आओ तो गारंटी से लड नहीं लूँगा और आप साहिद समझ गए होगे ऐसे कौन से परचारक हैं और किस तरीके के लोग हैं जो यह इस बात कर दावा करते हैं कि हमारे यहां चर्च में आओ हमारे सवा में आओ तो गारम्टी से हाथ रखने से लड़का होगा इस तरीके की बातें सर मेरे मेरे सुनन और आपने प्रचारकों का जुंड जो में तयार कर रहा हूं आपने उसको जोड़ चुका हूं सर प्रग्राम देखता हूं और प्रबू ने मेरी बुद्धी और समझ को प्रबू ने खोला है और पहले मसी जीवन को बहुत ही हलके में लेता था लेकिन आपके वचन के जैस वास्तम में है क्या बहुत अच्छी प्रभू मुझे समझने के लिए मौखा दे रहा है जी थैंक यू रहूल गॉड ब्लेसित रहूं